क्लीनर। इसकी मदद से आप सोफा, कार की सीट या फिर किसी भी स्मॉल प्लेस से डस्ट को रिमूव कर सकते हैं इजीली। बहुत ही अच्छा रिचार्जेबल ये छोटा सा वैक्यूम क्लीनर है, बहुत ही हैंडी है। इसको आप अपने पर्स में, बैग में रखकर कहीं भी लेके जा भी सकते हैं। ये बैग्स आते हैं जिनमें आप अपने क्लॉथ्स को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, जिप वाला, पारदर्शी, ट्रांसपेरेंट और हैवी हैवी से आते हैं, प्लास्टिक के बैग्स आते हैं और अच्छे क्लॉथ मटेरियल्स के भी बैग आते हैं जिनमें आप अपने क्लॉथ्स को ऑर्गेनाइज करके वार्डरोब में सजा सकते हैं। हैवी आते हैं, बड़े आते हैं, छोटे जैसे। और गाइज ये है एंटी ऑयल स्प्रेडर सीट। इससे आपकी kitchen की दीवार बिल्कुल भी गंदी नहीं होगी, टाइल्स वगैरह गंदी नहीं होगी इस सीट को लगाने।
कुछ भी अगर आपको पैक करना है ना, यह फ्लेक्सिबल प्लास्टिक का कवर, आप कुछ भी इससे ढक सकते हैं, आपको ढक्कन की आवश्यकता नहीं होगी। खासकर अगर आप ट्रैवल करते हैं तो उसके लिए बहुत ही अच्छा है खाना वगैरह पैक करने के लिए। कई बार कुछ चीज़ों से ना दीवार में डेंट लग जाता है, इसके लिए ये है आप चेयर में लगा दीजिए, ड्रेसिंग टेबल में लगा दीजिए, गेट के पीछे लगा दीजिए, दीवारें आपकी ख़राब नहीं होगी, सेफ होगा। बहुत ही छोटा सा प्रोडक्ट है ये। kitchen में बर्तन धोने के बाद पानी निकलता रहता है बर्तनों से, सिंक के पास में बर्तनों को धोने के बाद इसके ऊपर रख दीजिए, पानी सीधा सिंक में जाएगा। नेक्स्ट है आपके kitchen के लिए फ्रूट वेजिटेबल बास्केट। बहुत ही अच्छा बास्केट है ये, अलग-अलग Rack दिए गए हैं इसमें, आप अपने फ्रूट्स वेजिटेबल इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, कहीं भी कॉर्नर में आप इसको रख दीजिए। आपके वॉशरूम kitchen के लिए ये है सेल्फ एडेसिव सॉफ्ट केस, बहुत ही अच्छा है ये, और कवर्ड है, ढक भी जाता है, बहुत सुंदर लगता है, प्यारा सा है। इसमें आप अपना साबुन वगैरह ऑर्गेनाइज कर सकते हैं बाथरूम में या kitchen में कहीं भी। छोटा सा ब्रश है, किसी भी चीज़ की सफाई करनी हो कोने कोने तक सफाई करता है, हर जगह अच्छी तरह से क्लीन कर देता है। तो ये ब्रश बड़े काम की चीज़ें हैं। ये है आपके वॉशरूम के लिए फुल्ली ऑर्गेनाइजर। यहाँ आप अपना शैम्पू वगैरह, ये सेल्फ एडेसिव शैम्पू, तेल, साबुन जो भी रखना है रख सकते हैं। सब्जी भाजी काटते समय कई बार हमारे हाथ डैमेज हो जाते हैं, उसके लिए ये है आपके फिंगर कवर, इसको आप पहन करना वेजिटेबल्स चॉप कर सकते हैं। गाइस आपके kitchen के लिए फुल्ली ऑर्गेनाइजर है, इसमें आप स्पाइसेस वगैरह ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और कुछ भी सामान जो kitchen से रिलेटेड है सब कुछ इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। यह है सेल्फ एडेसिव कॉर्नर Rack, आपके kitchen बाथरूम के सामानों को ऑर्गेनाइज करने के लिए बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है ये। आप इसको अपने kitchen में, बाथरूम में कहीं भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। छोटे बच्चों के बाल काटने के लिए हेयर ट्रिमर है, क्योंकि आप शॉप में ले जाएंगे, दुकान में नाई के पास बाल कटवाएंगे तो सही नहीं लगता। छोटे-छोटे बच्चे, आप अपने घर में बच्चों के बाल काट सकते हैं। सब इतने छोटे-छोटे items हैं ना कि जो कि घर में बहुत ही उपयोगी होते हैं गाइस। अब जैसे ये देख लीजिए आप, कुछ भी उठाना है ना, इसको बस चिपका दीजिए उस सामान में, इजीली आप उस सामान को उठा सकते हैं। बहुत ही अच्छा बॉटल वगैरह आपको भार नहीं लगेगा, पकड़ने में बहुत ही सहायक होता है। दीवार में आप लगा दीजिए, आपकी दीवार में डेंट नहीं लगेगा, इधर उधर कुछ सामान ही। और ये है आपका चश्मा ग्लास क्लीन, क्लीन करने के लिए डबल साइड का ब्रश, इससे दोनों तरफ से आपका चश्मा इजीली साफ। कई बार हाथ से साफ करते हैं तो वो क्या है ना कि दाग धब्बे लगते रहते हैं चश्मे में, लेकिन इस ब्रश की मदद से आपका चश्मा बढ़िया एकदम क्लीन हो जाएगा। और छोटे छोटे items ये बहुत अंडर हंड्रेड। ये है Laundry Basket, वॉशिंग मशीन के आसपास आप इनको रख सकते हैं, उसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा छोटा सा वॉशिंग मशीन है, इसमें आप अपने कपड़ों को धो सकते हैं, जूते वगैरह को धो सकते हैं। खासकर शूज़ के लिए तो बहुत ही बेहतरीन वॉशिंग मशीन है, कम बिजली खपत करता है, इजीली कहीं भी इसको ले जा सकते हैं आप। और जैसा कि मैंने बताया, ये है आपका Laundry Basket, इसमें आप गंदे कपड़े डाल सकते हैं, कहीं भी इसको दीवार में हैंग कर सकते हैं, सेल्फ एडेसिव भी है। और जब भी धोना है तो आप इनको ले जाइए वॉशिंग मशीन के पास में, मशीन में डाल दीजिए कपड़ों को। तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। ये chopper है, वेजिटेबल जो फ्रूट chopper, अलग-अलग तरीके के आपके वेजिटेबल फ्रूट्स वगैरह। ये है आपके बर्तन ऑर्गेनाइजर, आप इनमें बर्तनों को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। सिंक धोने के बाद में सिंक के पास में रख लीजिए kitchen में, और इसमें अपने बर्तन वगैरह, फल फ्रूट, कटी हुई सब्जी वगैरह ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये है आपका कार की होल्डर कवर। कार की की ख़राब हो जाती है कई बार गिरने के बाद ना, तो इस कवर के माध्यम से आप अपनी की को सेव रख सकते हैं। ब्रांडेड है, लेदर का बना हुआ, वो अलग-अलग कलर में ये अवेलेबल है मार्केट में, तो इनको आप ले सकते हैं, अपनी की को बचा सकते हैं। ये है गाइस, आप अपने गेट वगैरह में हैंग कर सकते हैं, फोल्डेबल हैंगर है, बस अपने गेट में लगा दीजिए और पाँच छः कपड़े आराम से इसमें टंगा सकते हैं, कुछ भी सामान टंगा सकते हैं। स्टील का बना हुआ बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। और अब आपको ना दीवार में ड्रिल करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अब ये सेल्फ एडेसिव स्क्रू आ गया है, तो जहाँ कुछ भी टंगाना वगाना हो ना, स्क्रू का इस्तेमाल कीजिए और बस टंगा दीजिए। चाहे आप बॉल में कुछ भी टंगाना है, अच्छी तरह वेट भी झेल। पैर वगैरह साफ़ करने हैं आपको तो ये अपने वॉशरूम में शूज़ पहनना है या कहीं भी आप इसको लगा सकते हैं, पॉलिश वगैरह करना है तो बहुत अच्छा है, फोल्डेबल है, ये स्टील का बना हुआ है। तो ये सब चीज़ें काफ़ी काम की आती हैं।
इन सारे products के लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप इनको परचेज कर सकते हैं या फिर किसी अन्य प्लेटफॉर्म से परचेज कर सकते हैं। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।